C Language की सीरीज में आज हमारा पहला चैप्टर है इंट्रोडक्शन टो C Language C Language जब हम स्टार्ट कर रहे हैं तो मैं यह मान के चल रहा हूँ कि यह हो सकता है आपकी पहली प्रोग्रामिंग लाइंग्वेज हो तो हम इसमें बहुत ही fundamental बातों को cover करते हुए चलेंगे हो सकता है कि आपने पहले कोई language पढ़ी हो तो भी आपको यह सारे tutorial बहुत काम के नज़र आएंगे आईए रेखने हैं कि आज के lecture में हम क्या-क्या देखने वाले हैं आज का हमारा objective है why C Language is so important and history of C Language आज के lecture में हम programming start नहीं करेंगे in fact शुरुआत के दो-तीन lectures में हम बहुत ही fundamental बातें करेंगे जो की बहुत जरूरी हैं C Language सीखने से पहले So why C Language is so important? कई सारी चीजें जो हम सुनते रहते हैं हमें नहीं पता होते हैं कि यह वह softwares हैं जो C Language में बने हैं ऐसी कुछ famous softwares के में नाम यहां पर बताना चाहूंगा जैसे Oracle software का नाम हमने सुना होगा Oracle database sector में बहुत बड़ा software है बहुत ही ज्यादा यूज में आने वाला software है बहुत successful software है और यह software बना हैं C Language में इसके लाबा आज की date की hot technology Android इसकी भी core libraries लिखी गई हैं C Language में MySQL भी Oracle की तरह एक database management software है और यह भी C Language में लिखा गया है लगबख सभी device drivers C Language में लिखे जाते हैं जैसे हमारे computer में बहुत सारे hardware है और वो सब काम करता है विकार्स की उसके अंदर काफी सारे programs हैं जो hardware को operate करते हैं तो अलगलग hardware device को चलाने के लिए अलगलग program लिखा जाता है जिसको हम बोलते है device driver तो जैसे आप pen drive अपने laptop या computer में connect करते हैं तो USB port में लगाते हैं तब भी driver install होता है जिसके कारण आपकी pen drive के content को पढ़ा समझा जा सके यह भी एक device driver है इस तरीके से बहुत सारे device driver हमारे computer के अंदर होते हैं और जिसके कारण बहुत सारे devices को हम use कर पा रहे हैं इसका होने का पता भी आप लोगों को नहीं चलता है वो सिर्फ अपने computer को use करते हैं तो application software से interact करते हैं उन्हें नहीं पता चलता कि device driver क्या चीज है लेकिन जो लोग programming background के हैं या programming सीख रहे हैं उन लोगों को यह जानना चाहिए कि what is device driver so almost every device driver is written in C language हम जो internet को access करने के लिए web browser software यूज़ करते हैं जैसे google chrome या mozilla firefox या safari या opera जो भी यह generally जो famous कुछ web browser से इनका भी एक major portion C language में लिखा गया है Unix operating system a well known operating system और अपनी तरह का पहला operating system था यह भी C language में बना इन फेक्ट C language को बनाए ही गया था Unix operating system को develop करने के लिए C language आज दुनिया की सबसे ज़्यादा popular language है तो जो लोग यह कहते हैं कि C एक outdated language हूझ गलत चाहते हैं C language में आज भी बहुत ज़्यादा programming होती हैँ और अगर एक सर्वे को सही माना जाये तो C Language आज दुनिया की number one programming language है, यनि सबसे ज़्यादा programming C Language में होती है, उसके बाद Java में होती है, उसके बाद ही दूसरी languages का number आता है. तो कोई अगर ये कहता है कि C Language में अब programming नहीं होती है, तो उनको जहनकारी नहीं है, C language में अभी भी बहुत ज़्यादा काम होता है. एक student के point of view से सोचे तो C language का क्या importance है अगर आप अपनी programming skill develop करना चाहा रहे हैं तो C language के जरीया आप उसको बहुत अच्छी से develop कर सकते हैं आम तोर पे programming skill develop होने का मतलब क्या होता है उसको समझते हैं भाशा विचारों को व्यक्त करने का एक माध्यम है तो यदि आप कोई भाशा सीखते हैं तो उससे आप अपने विचारों को व्यक्त कर पाएंगे कह पाएंगे लेकिन विचार आना भाशा पे निर्भर नहीं करता यानि आप जो सोचते हैं वो आपके thoughts उनको express करने का सिर्फ वो एक माध्यम है अब जैसे आप से कहा जाए कि आपको हिंदी आती है और हिंदी में आपको निवन लिखना लिखना क्या है ये तो आपको सोचना पड़ेगा अगर आपके दिवाग में विचारा जाए तो आप उसको लिख सकते हो क्योंकि आपको हिंदी भाशा आती है तो हिंदि भाषा आना इस बात की guarantee नहीं है, आपको सोचना भी आता है, तो programming skill कर develop होना मतलब आपको सोचना सीखना होगा, किसी program को, किसी problem को solve करना, कैसे solve करते हैं, ये सोचना सीखना होगा, इसी को बोलते है programming skill, और प्रोग्रामिंग के लिए डवलप करने का सर्फ एकी तरीका है कि हम बहुत सारे प्रोग्राम्स बनाएं, तरह तरह के प्रोग्राम्स बनाएं और उसको हर तरीके से बनाने की कोशिश करें C language में हम लगबग सभी programming languages के features को cover करते हैं सभी programming languages में variables का concept होता है, FLS का concept होता है, loop का concept होता है, switch case होता है, function का concept होता है, array का concept होता है तो यह उस सारे concepts हैं जो हम C language में भी पढ़ेंगे और C language में पढ़ने के बाद एक बार ये concepts हमें समझ में आ जाएंगे तो किसी दूसरी language को सीखते वक्त हमें इन concepts को समझने की ज़रूत नहीं पड़ेगी, हम सर्फ ये सीख रहे होंगे कि इन concepts को उन languages में implement कैसे करते हैं अगर आप campus recruitment process से गुजर रहे हैं तो आपने देखा होगा कि कई सारे companies अपने written exam में C language पूछती हैं, कुछ लोग interview में भी C language पूछते हैं तो C language का एक खासा importance उन लोगों के लिए हैं जो freshers हैं और अभी job चाहते हैं तो अगर आपकी C language अच्छी है तो बहुत chances हैं कि आपका selection हो जाए C language बहुत popular language है hardware level programming के लिए यानि system software बनाते हैं इसमें या device driver, operating system, embedded systems की programming इसमें होती है तो C language is very popular for hardware interaction अब जो लोग computer science branch से नहीं होते electronics branch से है, electrical branch से है, mechanical branch से है उनलों के लिए भी C language बहुत काम की होती है क्योंकि उनकी core field में भी C language का दखल होता है क्योंकि आजकल embedded system का जमाना है मशीनों को computer से operate किया जा रहा है तो वहाँ पे भी programming की जरूरत पड़ती है जिसे कि मशीन को हम एक तैशुदा तरीके से यूज कर सके तो C language तो सभी के लिए काम की है आएए बात करते हैं history of C language की C language बनने से पहले एक Martin Richards नाम की शक्स थे जिन्होंने language बनाई थी BCPL BCPL का full form है basic combined programming language इन्होंने ये language 1966 में बनाई थी इन्होंने बहुत सारी languages के features को combine करके इस language को बनाया था Ken Thompson जो AT&T's Bell Laboratory में काम करते थे इन्होंने BCPL language को improve करके B language बनाई कहां ये जाता है कि BCPL शब्द का ही पहला letter B इन्होंने अपनी language के लिए चुना इन्होंने एक तरह से Martin Richards को सम्वान दिया क्योंकि उन्हीं की language को use करके उन्होंने improvement करके B language बनाई थे ये काम इन्होंने किया थे 1969 में मकसद था ये एक operating system बनाना चाहा रहे थे और इस operating system को बनानी के लिए उन्हें एक अच्छी language की जरूरत थी और वो language उन्होंने बनाई B language तो उन्होंने पहले B language भी बनाई बाद में operating system भी बनाया और उस operating system का नाम है UNIX AT&T's Bell Laboratory में ही Ken Thompson के साथ काम करते थे Dennis Richie Dennis Richie ने 1972 में C language बनाई उन्होंने B language को ही improve करके C language बनाई और Ken Thompson से कहा कि अगर हम इस UNIX operating system को दुबारा C language में बनाए तो इसमें और कई features आ जाएंगे सबसे बड़ा feature था operating system का portable होना तो C language बनाई गई थी बनाने के लिए यह दोनों ही शक्स AT&T's Bell Laboratory में काम करते थे साथ में मिलकर इन्होंने दुबारा UNIX operating system बनाया और आज जिस UNIX operating system को हम पढ़ते समझते हैं वो C language में बनाया गया है अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं आगे इस सीरीज के और भी वीडियो आपको देखने को मिलेंगे जिसमें हम C language की programming सीखेंगे आपको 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 यह